हेलो एवरिवन, वेलकम टू क्या रहे सकती शॉट, क्या रहे सकती शॉट में आपका बहुत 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 आगत है तो फ्रेंट से एक बार फिर से मैं हादिर हूँ यहाँ पी सीटेट मैस के लिए और सीटेट 2020 जो होने वाला आपका एक्जाम है उसमें मैस के किस तरह के questions important पूछे जा सकते है वो मैं लेके आई हूँ आज मैं आपको कराने वाली हूँ यहाँ पे 10 questions का set और वो 10 questions जो होंगे उसी base पे होंगे जिस तरह के questions आप से अभी तक पूछे जाते रहे हैं तो चलिए देख लिजे कि आपकी preparation कितनी हो चुकी है पूरी मेरे इस session के साथ चलिए देखते हैं हमारा पहला question तो पहला question है आपका यहाँ से कि किसी ठोस घंके प्रिष्ट का छेतरफल 216 meter square है तो उसका आयतन कितना होगा आपको यहाँ पे 4 option दिये गए हैं पहला है आपका 100 meter cube दूसरा है 216 meter cube तीसरा है 480 meter cube और चौथा है 512 meter cube अब आपको क्या करना है आपको यहाँ पे अपना वीडियो pause करना है और इसको लगा करके देखना है कि कि इसने टाइम में आप इस question को अपने पास से solve कर पा रहे हो तो चलिए शुरू हो जाईए और आप लोग इसको solve करिए वीडियो पहले pause कर देखेगा pause करने के पास से आप क्या करिएगा इसे solve करेगा विकोज अगर मैं यहाँ पे timer देती हूँ तो उससे आपका time भी रुकसान होगा और आपका net भी waste हो जाएगा try कर लेना उसके बास से फिर देखना कि यहाँ पे जो answer मैं बता रही हूँ वो सही हो रहा है या नहीं हो रहा है तो चलिए मैं बताती हूँ यहाँ पे इसका solution किसी ठोस घन के प्रिष्ट का चेतरफल दिया हुआ है और घन में 6 प्रिष्ट होते हैं यानिके 6 faces होते हैं तो 6 प्रिष्ट होते हैं और उनका चेतरफल दिया हुआ है 216 तो जो घन का चेतरफल होता है उसका जो formula होता है वो क्या होता है घं का जो छेत्रफल होता है उसका फॉर्मूला होता है 6a² और जो घं का छेत्रफल दिया हुआ है वो क्या है 216 यानि कि 6a² की value दी हुई है 216 तो यहां से a² हो जाएगा 216 बटा 6 तो यह क्या हो गया 36 छेत्रे कठारा छाको 36 तो यहां से आपका हो जाएगा a² is equal to 36 यानि कि a की value कितनी आ गई 6 आ गई और किस में आ गई मीटर में आ गई अब यह a जो है वो क्या है यह a जो है वो उसका एक प्रिस्ट है ठीक है ना एक प्रिस्ट है वो कितना है 6 मीटर है अब आपके पूछ रहा है उसका आयतन कितना होगा तो जो घं का आयतन होता है वो होता है से इसका क्यूब ठीक है ना मतलब कि जो उसका एक साइड है उसका क्यूब होता है क्या होता है वो घं का आयतन होता है तो एक कितनी है 6 है तो 6 का cube करेंगे तो यहाँ से 6 multiply by 6 multiply by 6 तो यह कितना हो जाएगा 216 meter cube यहाँ से देखिए 216 meter cube आपको option number B आ रहा है और जो पहला वाला question है इसका answer जो होगा वो option number 20 सही हो जाएगा तो आई हो friends कि अगर आपने तैयारी अच्छे ते करी है तो आपने question कर लिया होगा बिल्कुल आप अपने आपको यहाँ पर चेक कर सकते हैं तो अभी हम देखते हैं आज का question number second second question हमारा A, B और C की ओसत आयू 10 वर्ष है यदि A और C की ओसत आयू 9 वर्ष है तो आपको बताना है यहाँ से B की आयू कितने वर्ष होगी पहला option है 9 दूसरा है 10 तीसरा है 11 और चौथा है 12 तो तुरंत आप अपना वीडियो पॉस करिए और इस question को लगा करके चेक करिए कि आपने कहां तक preparation करी है और मैं बताने जारी हूँ इसका solution आप करने के बाद सही से यहां से देख सकते हैं A, B और C देखो जहां तक बात आती है ओसत आयू की यानिकि average की तो average दिया हुआ है तो अगर हमें से sum निकालना हो तो क्या करते हैं जितने लोगों का average दिया हुआ है उतने से multiply कर देते हैं यहां पर A, B और C की दी हुई है ना आयू देखो क्या है A, B, और C इन तीनों की ओसत आयू दी हुई है तो A, B, और C की आयू का योगफल कितना हो जाएगा योगफल मतलब क्या हो गया कि जितने आयू का जो ओसत दिया हुआ है उसमें उतने ही लोगों से multiply कर देते हैं A, B, और C कितने हैं? तीन है multiply कितना करना है? ओसत आयू से यानि कि 10 से तो यानि इनकी आयू का योगफल कितना हो गया? वो हो गया है 30 वर्ष clear है? यहां से A और C की ओसत आयू दिया हुआ है यानि कि A और C की आयू का योग कितना हो जाएगा? तो यहां से A और C की आयू का योग जो हो जाएगा A और C दो लोग हैं मतलब 2 और multiply by कितना औसत आयू से यानि कि 9 से तो ये हो जाएगा इनकी आयू का जो योग हो जाएगा वो हो जाएगा 18 वर्ष अब आपसे पूछ रहा है B की आयू तो क्या करेंगे B की आयू निकालने के लिए A, B और C तीनों की आयू के योग में से अगर हम A और C की आयू निकाल दे तो क्या हो जाएगा हमें B की आयू मिल जाएगी तो A, B और C की आयू का योग कितना है 30 A और C की आयू का योग कितना है 18 और जब हम माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 12 यानि कि B की आयो है 12 वर्ष, option number D यहां से आपका सही हो गया है इतना करने का exam में time नहीं होता है कि आप statement लिखे because आपको तो सिर्फ वहाँ पर option टेक करना होता है यह मैं सिर्फ इसने बता रही हूँ ताकि यहां पे अगर आप लोगों ने practice नहीं कर रखी है अब अग्दम last time में तो आप इसे समझ लखो कि किया कैसे गया है otherwise मैं भी चाहती तो यहां से यह statement हटा देती और सीधे क्या करती यह portion आपको करके दिखा देती तो यह उर्लों के लिए है जो नहीं कर बार रहा है जिने नहीं समझ में आ रहा है कि कैसे करना है तो यह देखते हैं हमारा next question question no.3 है हमारा कि यदि a power x is equal to b, b power y is equal to c and c power z is equal to a है तो x, y, z का मान क्या हो जाएगा option दे रखा है a is equal to 0, b आपका 1 है, c 2 है और d 3 है तो चलिए शुरू करिए आप अपनी तरफ से करना है और मैं कर रही हूँ इसे यहाँ पे तो देखें कैसे करेंगे से हम, a x के 1 power x है और is equal to b लिखा हुआ है तो पहले हम इसको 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 लिख लेते हैं, a power x is equal to b अब देखें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हम यहाँ करेंगे क्या अब यह चीज़ देखें कि अगर b power y हो जाता, तो हम इसको c लिख पाते तो एक काम करते हैं कि इन दोनों की तरफ power y लगा लेते है चुकि अगर एक तरफ लगाते तो गलत होता, बट हमने तो दोनों तरफ power y कर लिया है अब यह a और यह x और y multiply होके xy हो जाएगा और यह हो जाएगा b power y अब आप देख लो कि b power y हो चुका है और b power y की value यहाँ दे रखी है, कितनी c दे रखी है तो यहाँ पर हम c लिख सकते हैं, यानि कि a के power xy is equal to हम c कर सकते हैं, ठीक है हम यह कर क्यों रहे हैं, हमें चाहिए xyz, तो हमें xyz चाहिए, इसलिए हम लोग यह सब काम कर रहे हैं xy मिल चुका है, अभी हमें z भी चाहिए, तो अब देखो logic कहां से मिल रहा है xy मिल चुका है, अब हमें z भी चाहिए, तो हम power z कर लें, ठीक है तो again हम क्या करते हैं, कि दोनों के power, यानि कि इन ही दोनों के power हम z लगाते हैं एक बर इधर लगाते हैं, तो क्या हो जाएगा, a के power xy, z हो जाएगा और यह c के power z हो जाएगा, c के power z की value यहां से a है यानि कि a के power xyz और यहां से a क्या हो गया, a के power xyz और यहां से a बिकाज इसकी value तो a ही है अब इस a के power क्या है, फ़िए 0 तो है नहीं अगर a power 0 होता तो यह पूरी value 1 हो जाती मतलब कि यहाँ पर क्या है? 1 है जो आपको दिखने ही रहा है अगर कहीं b लिखा है तो b की power 1 होता है यह आपको मानना है दोनों को compare करेंगे तो x, y, z की value यह a और a दोनों base में है compare करेंगे तो x, y, z यानि कि यह power इस power के equal हो जाएगा तो x, y, z इसकी value आजाएगी 1 यहाँ से और यहाँ से जो आपको option हो जाएगा वो option number b जो है वो सही हो जाएगा देख लेते हैं question number 4 तो next question हमारा question number 4 है 4 देखिए बहुत ही easy question है यहाँ पोच रहा है 0.0159 में 1 का स्थानी अमान है इसमें आपको pause करने की दरुत नहीं है because यह बहुत easy है place value, face value मैंने करा रखा है पहले seated की class में अपनी तो अगर आपको चाहिए होगा तो उसका जो basics है वो आपको वहाँ से clear हो जाएगा आप देख लेना मैं description box में जो है अपना जो है वहाँ का link डाल दोंगी आप से पूछ रहा है 1 का स्थानी अमान तो देखो 1 इसमें आग कहा रहा है 0.01 ठीक है ऐसे आ रहा है 0.01 यहां लग रहा है 0.01 यारी इसे कह सकते हैं 0.01 और 0.01 को हम लिखते क्या है 1 by 100 यारी की option number C यहां से इसका answer हो जाएगा next नमारा question पी दिकिए बहुत छोटा सा है 5 by 6 multiply by 2 by 9 plus 2 by 9 divide by 6 by 7 का सरलतम रूप क्या होगा चार आपको option दे रखें दिखने में बहुत छोटा है बट करने का जिसका method है वह थोड़ा सा different होगा जब भी इस तरह का question आता है तो confusion यह create हो जाती है कि हम पहले solve क्या करें तो हमेशा यह जान लो कि कभी भी इस तरह का simplification आता है तो आपको board mass rule लगाना पड़ता है और board mass rule को आप follow करेंगे तो जो आपका board mass rule होता है BODMAS B से होता है आपका bracket अगर bracket लगया है तो पहले उसको आप तोड़ेंगे O से होता है off, off means होता है का, अगर हिंदी में कहीं का लिखा होता है तो फिर उसको हम का को तोड़ते हैं D से division हो जाता है भाग, M से multiplication यानि गुणा A से addition यानि की जोड़ और S से subtraction यानि की minus करते हैं, उसमें हम red करते हैं यहाँ पर सबसे पहले sign कौन सा दिख रहा है यहाँ पर तो देखिए, bracket भी नहीं है छोड़ दिया, off यानि का भी कहीं नहीं लिखा है तो का को भी छोड़ देंगे फिर division आ रहा है, मतलब कि पहले हमें ये solve करना है तो चलिए solve करते हैं, यहाँ से 5 by 6 multiply by 2 by 9 plus 2 by 9 यह division है, हम solve करना है तो यह तो आप क्या करेंगे, उल्टा करके divide कर दें, और यह क्या करें इसे हम multiply करके हम इसे पलट देंगे, यानि कि 7 by 6 कर लेंगे तो यह 2, 3, 6 हो जाएगा और वापस से लिख सकते हैं 5 by 6 into 2 by 9 plus 7 by 27 अब क्या करेंगे, यहाँ plus आ चुका है और यहाँ multiply है, तो division के बाद से multiplication करते हैं, तो multiply कर लेते हैं तो 5, 2, 10 और यह 54 और plus 7 by 27 चाहो तो इसे आप लोग कट कर लो तो cut इसलिए कर लो, cut करने से क्या हो जाएगा 27, 27 जो है base इसका equal हो जाएगा, denominator जो है वो equal हो जाएगा 2, 5 जा 10, 2, 2 जा 4 2, 7 जा 14, यानि कि यह 5 by 27 हो गया है और यह 7 by 27, इसे हम लिख सकते हैं 12 by 27 अब 12 by 27 क्योंकि यह आपका fraction में आ चुका है और आपका जो option दे रखा है, वो point में दे रखा है तो आपको इसको क्या करना पड़ेगा decimal में लेके आना ही पड़ेगा 27 से अगर हम डिवाइड करना चाहें तो इस 3 से पहले कट रहा है यानि कि 4 by 9 अब 4 by 9 से करना easy हो गया 0 लगाएंगे, point लगाएंगे 9, 4 जा 36, 9, 4 जा 36 यानि कि 0.44 जो है इसका answer हो जाएगा question number 5 के first part क्या हो जाएंगे इसके? answer हो जाएंगे तो I hope कि आपको यह जो आपका 50% यानि कि 5 question में आपको करा दिया है और इससे आपको खुद से अंदाज लग रहा होगा कि आपकी preparation कितनी अच्छी है क्योंकि यह सारे question जो है ऐसे हैं जो कहीं न कहीं पूछे ही कह हैं आपसे और उसी तरह से relate करते हुए question है देख लेते हैं अब next 5 कौन-कौन से question है so next question है हमारा question number 6 के एक आयताकार मैदान की लंबाई है 35 मीटर और उसका च्छेतरफल दे रखा है 700 वर्ग मीटर यानि के 600 मीटर स्क्वाइर चोड़ाई लंबाई से कितनी कम होगी बताना है option दे रखा है A10, B15, C20 और D25 मीटर में तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा सबसे पहले तो दिया हुआ है आयताकार मैदान की लंबाई हाँ पहले आप खुछे ट्राई कर लेना उसके बाद से यहाँ देखना मैदान की लंबाई दे रखी है तो short form लिख रहे हूँ लंबाई दे रखी है 35 मीटर च्छेतरफल दे रखा है ठीक है और यह किसका च्छेतरफल है यह है आपका च्छेतरफल आयताकार मैदान का और आयताकार मैदान का जो च्छेतरफल होता है वो कितना होता है लंबाई गुड़े चोड़ाई यानि की length into breath यह होता है न और इसी की value दे रखी है 700 और लंबाई कितनी है 35 तो चौड़ाई को अगर हम एक्स मालने तो भी ठीक है नहीं मानते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है यह हम चौड़ाई लिखकर ही गाम चला लेंगे यहां पर कितना हो जाएका 700 बटा 35 और 35 दोना होता है 70 यानि कि चौड़ाई कितनी निकल के आ गई कि है चौड़ाई निकल के आ गई है 50 मिटर ठीक है यहां से चौड़ाई निकल के आ गई है पूछरह रहा है चौड़ाई लंबाई से कितनी कम होगी यहां से जो आपको आजाएको प्शिं नमबर बीस चा होगा देखते हैं question number seven so next हमारा question number seven है कि अगर A और B की आयू का अनुपाद 6 संबंधे पांच है यानि कि six ratio five है तो उनकी आयू का योग 44 वर्ष है आपसे पूछ रहा है आठ वर्ष बाद उनकी आयू का अनुपाद क्या होगा तो यह चुकि ratio दिया हुआ है तो ratio में हम क्या करते हैं आपको पता होगा कि हमेशा एक साथ में लेके चलते हैं तो हम suppose कर लेंगे कि एक की जो age है वो कितनी हो जाएगी 6x और b की हो जाएगी 5x ठीक है रेशियो में है तो अलग करने के लिए हमने एक क्या किया है यहां से x को रखा है आप से कह रहा है उनकी आयू का योग 44 है यानि कि इसका और इसका जो age है 6x प्लस 5x यह कितना है 44 है तो यहां से 11x की value 44 हो एक की आयू कितनी हो जाएगी एक ही आयू हो जाएगी यहां से कितनी है 6x और x की value 4 निकल के आ गई है यानि कि एक ही आयू जो है वो 24 वर्ष है और जो b की आयू है वो कितनी है वो हो जाएगी 5x वेकाज वो हमने क्या लिया है 5x लिया है तो 5 x 4 यह हो जाएगा कितना 20 यह यानि कि 20 वर्ष अभी भी question यहां पर ख़तम नहीं हुआ है पूछ रहा है 8 वर्ष बात उनकी आयो का अनुपात बताईए तो अभी तो यह वर्तमान आयो निकल गई अब 8 वर्ष बात तो आज अगर किसी की 8-10 साल है तो आज से 8 साल बात कितनी हो जाएगी उसमें 8 प्लस कर लेते हैं तो यही इनकी प्रेजेंटेज है और 8 साल बात तो एक की आयो जो है 8 साल बात कितनी होगी 24 प्लस 8 यानि कि 32 ठीक है वर्ष यह समझ लेना 32 और शायद यहां दिखने रहा होगा मैं यहां लिख रहे हूं एक कितनी हो गई 32 ठीक है और बी की कितनी हो जाएगी यह 208 वर्ष बात हो जाएगी 28 आप से पूछा है इसका अनुपात बताई ठीक है तो ऐसे त्थी टू है और वी 28 नुपात कितना हो गया 4 honors 32 और 47 एट यह यानि की 8 संब्द से साथ जो है इसका हो जाएगा रेश्यो इAST वर्षबाद A और B की आयू का अनुपाद 8 ratio 7 हो जाएगा देखते हैं next question number 8 next question number 8 देखें क्या है कि एक त्रेबुच के कोड़ों में 2 ratio 3 और ratio 4 का अनुपाद है त्रेबुच के कोड़ होंगे तो मैंने बताया था कि जो ratio वाले questions होते हैं उनमें क्या कर लेते हैं हम माल लेते हैं जी कि तीन कोड़ों होते है त्रेबुच में ठीके पहला कितना है 2 है यानि कि 2x है जो पहला कोड़ है वो कितना है आपका यहां से 2x है जो दूसरा कोड़ है यह लिखने के दरूत नहीं है बस मैं समझा रही हूं 3x और तीसरा जो कोड़ होगा वो कितना है वो है आपका 4x ठीके त्रेबुच के कोड़ कौन कौन से होंगे इतना ही पूछा है ठीके न और आपको यह पता होगा कि त्रेबुच में तीनो कोड़ों का जो योगफल होता है वो 180 होता है तो यह 1, 2, 3 इन तीनों का जो योगफल होगा वो कितना होगा 180 डिगरी होगा तो यहां से यह 180 कितना हो गया यह हो गया 9x और यह हो गया 180 ठीके तो x की value कितनी हो गयी यहां से 20 हो गयी अब अगर x 20 हो गया है तो हम सारे कोड़ निकाल सकते हैं जहां जहां x है वहां 20 फिल कर देंगे तो 40, 60, 80 और यह आपका है option number C यानि कि जो इसके code हो जाएंगे वो 14 degree, 60 degree और 80 degree हो जाएंगे देख लेते हैं हमारा last second question यानि कि question number 9 next question हमारा question number 9 है देखे 0.125 के power 2 by 3 का मान क्या होगा option दे रखा है 2.5, 0.25, 0.025 और 0.0025 तो क्या करते हैं 0.125 है 125 जो होता है वो 5 का cube होता है तो अगर 0.125 लिखा हुआ है मतलब कि 3 digit के 5 decimal है मतलब कि यह 0.5 का cube है तो इसे हम लिख सकते हैं 0.5 का cube ठीके और इसके भी power कितना है 2 by 3 है यानि कि यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं 2 by 3 लेकिन जब हम power को multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा 0.5 पावर 3 multiply by 2 by 3 3 से 3 cancel out हो जाएगा तो बच क्या रहा है 0.5 का square बच रहा है मतलब कि 0.5 को दो बार multiply करना है और यह आ जाएगा 0.25 जो कि है आपका option number B नेक्स्ट हमारा टेंथ क्वेशन है 2 by 3 और 3 by 4 का लगुत्तम समापवर्त क्या होगा मैंने इसे भी अपने सीटेट की क्लास में करा रखा है कि भिन्नों का लगुत्तम समापवर्त कैसे निकाला जाता है तो आप वहाँ पर बिल्कुल देख सकते हैं मैं इसका भी लिंक से निकाल देंगे 2 और 3 का लगुत्तम समापवर्त अपन जो नीचे दिया हुआ है तीन और चार का मस चुकि यह अभी मैंने फॉर्स्ट टेम कराया है यहां पर इसलिए मैंने बहुत छोटे नंबर लिए हैं नंबर्स चेंज भी कर सकता है पस आपको करने का तरीका पता हो होना चारिए टूर्टी का लस लसब लसब में सब लसी मज़िया है तो ट्री के बहुत छोटे नंबर है तो क्या हो जाए गाu एक है कि हमने हो रहा है वन हो जाएगा और यहोज़ाएगा जो आंसर हो जाएगा यहां से टेंथ का डी हो जाएगा तो यह रहाira आज का 10 questions का set और इससे definitely आप अंदाज लगा पाऊगे कि आप कहां लाए कर रहे हो अभी और आपकी तयारी कितनी है मैस की तो ऐसे ही मैं sets लेके आती रहूंगी तो आप लोग प्लीज अगर नए हो जो बच्चे नए हैं मेरे चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लेंगे और आप लिए लेकर के आऊंगी मलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टिल टेक क्यारें बाबाई